बरेली में आम आदमी पार्टी के जवान के साथ होई अमानवी घटना ने सभी को जख जोर कर रख दिया है। बताया जा रहा है कि फौजी सोनु सिंग राइफल मैन के पद पर राजरीफ बटालियन में तैनात था और वह अपने बेटे के जन्म होने पर चुटी लेकर घर आया था। बेटे की खुशिया अपने दिल में संजोए राइफल मैन को नहीं पता था कि टी टी ई उसको मौत के मुह में दखेल देगा। जब वह चुटिया खत्म होने के बाद वापस जा रहा था तभी प्रत्यक्ष दर्शियों के अनुसार राजधानी एक्सप्रेस से उसको वापस जाना था कि राजधानी एक्सप्रेस की टी टी ई से उसकी किसी बात को लेकर नोग छोग होई थी। आरोप है कि ट्रेन के टी टी ई ने जवान का बैग ट्रेन से फेक दिया था जिसके बाद सोनु सिंग अपना बैग लेकर दोबारा चलती ट्रेन में चढ़ने लगा। इसी बीच DTE ने उसको धक्का दे दिया जिसकी वजह सिवह ट्रेन की चपेट में आ गया और उसके दोनों पैर कटके आर्मी अधिकारियों ने ततकाल इलाज के लिए उसको मिलिटरी एस्पताल कैंट में भरती कराया जहां सोनु सिंग ने बीती रात दम तोड़ दिया उनका लड़का ऐसा वापस जा रहा है थे तो जैसा कि मुझे पता चला सर की बरेली इस्टेशन पर टीटी के साथ कुछ हुआ बातचीत उनसे कुछ हुई कि ट्रेन जब चल टीटी ने उनका बैक फेक दिया वापस पर फार्म पर उसके बाद इनको चड़ने से रोका उसके जब ट्रेन चलने लगी यह चड़ने की कोशिस गिये तो टीटी ने इनके हाथे मार पिटके इन से और हाथे मारा और धक्का दी दिया जिसके कारण यह ट्रेन से गिर गए और इनका एक पैर वहीं पर ततकाल ही कट गया किया मांग करते हैं किस ऐसे क्रवाई कि अब मैं क्या मैं करूं मैं भी एक सानिक हुज़े तो देख जी आप देखें ऐसे मुझे भारतिये सेना पर भरोसा है सर, भारतिये सेना ने भी अपना एक जवान खोया है, मैंने तो अपना भाई खोया ही है सर मेरा परिवार तो सर उसका परिवार भियानात हो गया, मेरा भाई मुझे दू चला गया भारतिय सेना ने भी अपना एक जवान खोया है मुझे इस देश की ने इतालिका और भारतिय सेना पसर पूरा भरोसा है मुझे और मेरे परिवार को और सोनु के परिवार को पूरा इंसाफ में लगा साथ कहा करें लो लग दिए मैं उप्पी बलिया गाउं साथ नजर हर खबर पर